Hi everyone, good morning student. मैं फिर से चला आया कक्षा स्टैंडर्ड क्या? कक्षा स्टैंडर्ड टू में हिंदी का पाठ पढ़ाने के लिए। कहाँ से? ऑनलाइन से। तो तुम्हारे पाठ का नाम क्या है? रिमझिम वन। अगले दिन मैंने तुमको एक स्टोरी पढ़कर सुनाया था। स्टोरी का चैप्टर है नंबर ट्वेल्व और इसका टाइटल क्या है? Gend Balla. Gend Balla का मतलब तुमने देखा क्रिकेट में जो बैट बॉल होती है उसको हिंदी में कहते हैं Gend Balla. यहाँ पर देखो गेंद और बल्ला की पिक्चर दिया है। ये एक झाड़ी झाड़ी के पीछे ये छुप गई है। गेंद ने बल्ले से कहा, तुम मुझे क्यों मारती हो? बल्ले ने कहा, मारू ना तो खेलूं कैसे, मारते ही तक तो खेल सकती है। या कि बल्ला और गेंद एक दूसरे से नहीं रह सकती, एक दूसरे के बिना नहीं खेल सकती, एक दूसरे का डिपेंड करती है। गेंद के ऊपर बल्ले, बल्ले के ऊपर गेंद, दोनों एक के बिना नहीं खेल सकती, दोनों एक के बिना नहीं खेल सकती। गेंद ने गेंद ने उसे मारा तो क्या हुआ, वो बहुत गुस्से हो गया और गुस्से से वो झाड़ी के पीछे यहाँ देखो छुप गई। बल्ले ने उसे ढूंढता रहा, ढूंढता रहा, सुबह से लेकर शाम हो गया, लेकिन गुद गेंद तो खुश थी क्योंकि वो परेशान लग रही थी। तभी गेंद ने झाड़ी में से वो जब लौट चला, जे कहाँ ढूंढूं, सुबह से लेकर शाम हो गया, अंधेरा छा गया, मैं कहाँ से ढूंढूं। तभी गेंद ने झाड़ी में से चिल्लाकर कहा, मैं यहाँ हूँ, मैं यहाँ हूँ, लुका छुपी की तरह मुझे ले लो। बल्ले ने उसे झाड़ी के नीचे से खींचकर उठा और गेंद ने कहा, देखो मुझे मरना मत। अब इसका क्वेश्चन आंसर देखो। गिल्ली डंडे खेल के खेल में गिल्ली को डंडे से मारता है। कुछ और खेल बताओ जिनमें एक चीज की दूसरी से मारा जाता है। नंबर वन है क्रिकेट, नंबर टू है हॉकी, नंबर थ्री है badminton, <coughs> number four table tennis, number five क्या है टेनिस। इन सभी खेलों में दूसरे का ज़रूरत है, कोई एक के बिना नहीं खेल सकती। दोनों चीज़ की, बैट और बॉल, गेंद और बल्ला। गेंद खो गई तो Gend Balla नहीं खेल पाएंगे। गुल्ली खो गई तो देखो, गुल्ली खो गई तो गिल्ली डंडा नहीं खेल पाएगा, गिल्ली डंडा नहीं खेल पाएगा।
मंझा खो गया तो मंझा खो गया तो पतंग नहीं उड़ा पाएँगे, पतंग नहीं उड़ा पाएँगे। पाशा खो गया तो पाशा खो गया तो लूडो नहीं खेल पाएँगे, लूडो नहीं खेल पाएँगे। और देखो, चिड़ी खो गई तो चिड़ी खो गई तो बैडमिंटन नहीं खेल पाएँगे, बैडमिंटन नहीं खेल पाएँगे। अब यहाँ देखो, अगर तुम्हारे घर में गेंद खो गई तो क्या कहाँ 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 ढूंढोगे? नंबर वन, कोने में। जब कुछ खो जाता हो हम घर में पहले कहाँ देखते हैं? घर के दरवाजे के कोने में। ठीक उसी तरह मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, कोने में। नंबर टू, बेड के नीचे, जहाँ पर मैं सोती हूँ उसके नीचे, उसके नीचे देखूँगा वहाँ पर बॉल है कि नहीं है। नंबर थ्री है, अलमारी के पीछे भी कोई कोई चीज़ छुप जाती है ना, हम हमारे हाथ से जब वो उछल कर इधर उधर चल जाता है तो अलमारी के पीछे भी वो चल जाता है। और कहाँ? दरवाजे के पीछे, कहाँ? दरवाजे के पीछे भी वो छुप जाता है। तो ये था क्या, Gend Balla की क्वेश्चन आंसर। बहुत इजी है, इससे घर में अच्छी तरह से पढ़ना। अच्छा, कुछ क्वेश्चन आंसर मेरे साथ बोलो। गेंद बल्ले में कौन कौन है? एक गेंद है, एक बल्ला है। कौन किसे मारता है? गेंद ने बल्ले से मारता है, गेंद ने बल्ले को मारता है। कौन मारता है? गेंद ने बल्ले को मारता है। तो इससे क्या होता है? इसमें कौन? बल्ला गुस्से से वो कहाँ छुप जाती है? झाड़ी के पीछे। वो कहाँ छुप जाती है? झाड़ी के पीछे। और क्या कहते हैं? मैं यहाँ हूँ, मुझे खींच कर उठाओ, मैं यहाँ हूँ। बहुत ही इजी है इस चैप्टर को अच्छी तरह से घर में पढ़ना। और यहाँ पर जो क्वेश्चन आंसर मैंने यहाँ पर किया करके दिखाया है उसको अच्छी तरह से पढ़ने के बाद फिर इसको पढ़कर सुनाती है। देखो, गिल्ली डंडे की तरह कौन कौन खेले? क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन और टेबल टेनिस, टेनिस। अच्छा, गुल्ली खो गई तो गिल्ली डंडा नहीं खेल पाएँगे।
मंजा खो गया तो पतंग नहीं उड़ा पाएँगे। पाशा खो गई तो लूडो नहीं खेल पाएँगे। चिड़ी खो गई तो बैडमिंटन नहीं खेल पाएँगे। तो अगर तुम्हारे घर में कुछ खो गई तो तुम कहाँ कहाँ ढूंढोगे? कोने में, बेड के नीचे, अलमारी के पीछे और कहाँ? दरवाजे के पीछे। तो इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ना और लिखना, ठीक है? तो आज यही तक स्टूडेंट, घर में इसे बार बार पढ़ना। तब तक बाय।